आज बायोसीड के alpha 1020 मिर्च के खेत पर आए हुए हैं और हमारे हाथ में आज जो आप वैरायटी देख रहे हैं उसका मिर्ची का हम लोगों ने तोड़ाई किया है। तोड़ाई से हमको ये समझ में आया कि जो बायोसीड का alpha 1020 जो वैरायटी है, इस वैरायटी में आप अच्छे से देख सकते हैं कितना गहरा रंग इसको आ, मिला हुआ है। ये है और आप पौधा भी देख सकते हैं कितना बढ़िया से फलन हो रहा है और किसान ने इसमें खेती में कोई दवाइयाँ या फिर वाटर सोल फर्टिलाइजर चलाए नहीं, फिर भी फलन अच्छा आया है और वायरस के प्रति भी अभी बहुत अच्छा टॉलरेंस भी देखा गया है। और आपको मैं और बाजू वाला प्लॉट को भी दिखाऊँगा जिसमें आपको ये समझ में आएगा कि किस तरीके के दूसरी वैरायटी है। और अभी मैं वीएनआर कंपनी का 305 के बारे में भी थोड़ा दिखाता हूँ, उसका फ्रूट कैसा था। अभी आप देखिए, ये इस तरीके के फ्रूट है, एकदम गहरा हरा रंग का है और ये वीएनआर का 305 सेगमेंट का वैरायटी है। ये दोनों आप देख सकते हैं, ये कितना गहरा हरा रंग में दिख रहा है और ये कितना हल्का दिख रहा है। तो जब भी आप इसको मार्केट में बेचने जाएंगे, ये जो अपना बायोसीड का alpha 1020 जो है, ये बहुत डार्क ग्रीन है इसलिए, और इसकी लंबाई भी अच्छी है और इसका वेट भी अच्छा आ रहा है। चूँकि ये हरा है और चूँकि ये हरा नहीं है, इसका वजन कम आ रहा है और ये लाइट ग्रीन है, तो इसमें भाव मार्केट में एक रुपये दो रुपये सस्ता मिलेगा। ये बायोसीड alpha 1020 को भाव ज़्यादा अच्छा मिलेगा, एक रुपये दो रुपये इनसे ज़्यादा मिलेगा। तो मैं आपको अभी आने उस बाजू में जो खेत है उसमें दिखाने ले चलता हूँ।
ये जो है।
चलिए, अभी हम जो है वीएनआर के 305 के खेत में खड़े हुए हैं। कैमरा थोड़ा नीचे जूम करेंगे, आप पौधा भी देख सकते हैं। ये 305 है, इसका फल आप पेड़ में देख सकते हैं, पौधे में देख सकते हैं कितना ज़्यादा लाइट ग्रीन दिख रहा है। और वही हमने अभी पेड़ देखा alpha 1020 MIRCHI का, बायोसीड का, उसमें आपको बहुत अच्छा हरा डार्क ग्रीन सेगमेंट देखा, जो कि आप, आप मेरे हाथ में आप देख सकते हैं। और अभी ये 305 है, ये हमारे हाथ में भी है और नीचे पेड़ भी है। तो देखा ये गया है और कंपैरिजन करने के बाद ये समझ में आ रहा है कि जिसका कलर बहुत ज़्यादा ग्रीन होने से, अच्छा डार्क ग्रीन होने से रेट अच्छा मिलेगा, थोड़ा वजन अच्छा, जैसे इसमें आपको देख सकते हैं बहुत अच्छा वजन भी आपको देखने को मिल रहा है, साइज भी यूनिफॉर्म आ रहा है और इसकी जो गहराई है या इसका डायमीटर बोलेंगे, डायमीटर भी अच्छा होने से वजन अच्छा आने की संभावना है। और वही ये वैरायटी देखेंगे 305 की अगर बात करें, 305 में देखेंगे तो बिल्कुल जो है एकदम लाइट ग्रीन हो गया है और यूनिफॉर्म साइज भी नहीं आ रहा है, कम आगे पीछे टेढ़ा है ना, थोड़ा पतला हो रहा है। तो आपको आने वाले समय के लिए बायोसीड का alpha 1020 MIRCHI के बारे में एक बार एक बार एक पैकेट दो पैकेट लगाने का आप लोग प्रयास कर सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।